जब ट्रेलर आया था कुडी हरियाने वाली ती या कुडी हरियाने की जो इस ट्रेलर को देखकर मैं काफी जादा एक्साइटिड हुआ था ओफिसली हर वीडियो के अंदर तो मैं यही बोल देता हूँ हर ट्रेलर को देखकर मैं एक्साइटिड हो जाता हूँ रीजन ये था excited होने के क्योंकि इसके अंदर हर्यानवी action और हर्यानवी culture को दिखाया गया था अब मैं देखना चाला था कि पंजाब की फिल्म इंडस्ट्री वो कैसे हर्यानवी action को हर्यानवी culture को represent करती है हाँ बोलिवुड के अंदर हमने काफी सारी movies देखी है जिनके अंदर हर्यानवी culture है हर्यानवी action और उसको दिखाया गया है लेकिन पंजाब की शायद ये पहली ऐसी movie होने वाली थी यानि पंजाब film industry की तरफ से ऐसी पहली movie थी अगर मैं गलत ना हूँ तो जहां पर हर्यानवी action हर्यानवी culture को अच्छे से दिखाने की बात हो रही थी अब हालांकि हर्यानवी जो film industry है वो इतनी ज़्यादा grow नहीं कर पाई है हर्यानवी music है यानि जो song है उन्होंने तो धमाल मचा रख है पुले all over India में या फिर बाहर देश के अंदर भी लेकिन अभी movies जो हर्यानवी जो movies है या हर्यानवी जो web series कह सकते हैं OTT platform पर उन्होंने अभी तक कुछ अच्छा काम नहीं किया है ना के बराबर ही काम किया है जहां पर अभी काम करना बाकी है खेर हम बात करते हैं movie की कहानी की जो इसकी जो length है कुड़ी हर्याने वाली movie की जो length तकरीबन धाई गंटे के आसपास रखी गई है और इसके अंदर में जो देखनी को मिल रहा है कि सिवजोध जो character है जिसको play किया अमी एमी विर्क जी ने तो सिवजोध काफी जादे एक आ पहलवानी करने की तब तक वो उसके पीछे पड़े रहेंगे और एक दिन उसको मितलब सिवजोध को जाना पड़ जाता है हर्याना में क्योंकि पंजाब के पहलवानों का और हर्याना के पहलवानों का मैच होता है हर्याना के अंदर जहां पर जो सिवजोध है वो निलम ज की इप्रेस करने के लिए जूट बोल दिया कि वही वह पहलवान है और अब इस जूट से क्या-क्या प्रोब्लम आती है देखो इसके लिए तो आप कोई मूवी देखने ही पड़ेगी आप बात करते हैं कि मूवी में क्या अच्छा है और क्या इसके अंदर कम्या तो सबसे प बात करूं मतलब उनका नाम से मुझे याद नहीं आ रहा वो अपनी बेटी को डूंड रहे होते हैं तो एक जैसे उनके साथ एक फणी वैवार किया गया है वो मुझे काफी ज्यादा बढ़िया लगा इसके अलावा मूवी में जो एक करेक्टर है जिसको अपले किया है एम बात करूं तो को उन्होंने डिलम का जो करेदार निभाया है एक हर्यानवी लड़की का तो उनके एक्शन काफी बढ़िया रहे हैं वैसे हमारे यहां पर जैसे कि मैंने बोलिवुड मुवीज भी देखी हैं तो जहां पर हर्यानवी एक्शन को कैसे दिखाते हैं अगर हुआ कि काफी बढ़िया है एक अच्छे से ध्यान रखा गया इस तरव से रहो और एक हर्यानवी कल्चर को भी यहां पर रिप्रेजेंट किया गया जो मुझे काफी ज्यादा अच्छा लगा बाकी जैसे मैंने का मूवी कोमेडी से भरपूर है बस यह होगी इस मूवी की अच्छी अच्छी बाते हैं लेकिन एक चीज और रहेगी जो इसके सोंग से वो भी काफी बढ़िया है अब अगर बात करें इस मूवी के अंदर कमी क्या है देखो धाई गंडे की मूवी है और आप धाई गंडे तक आप इस मूवी में जो चीज़ें दिखा रहे हैं वो जितरी की कहानी आपके इसमें देखने को मिल रहे हैं वो बहुत ज़्यादा एक एवरेस है मतलब आपका इंटरस्ट कभी कभी बनता है कभी नहीं बनता है हाँ मूवी के अंदर जो आपने एक हरियाना का जो पार्ट दिखाया गया है पंजाब और हरियाना को जो मिलकर काफी ज़्यादा इंटरस्टिंग है उसको देखकर काफी ज़्यादा मजा आता है वो कोमीडी से भरपूर है लेकिन उसके अलावा कहानी पर इतना ज़्यादा फोकस नहीं है बहुत ज़्यादा प्रेडिक्टेबल कहानी है और इस मूवी के अंदर जो एक एंडिंग सीन आता है पहलवानी का जो लेकर मतलब यहां पर एमी विर्क जो है वो पहलवानी करते हैं हमको नजर आते हैं माफ करना अगर आपको spoiler मिल रहा हो खेर ज़्यादा बातों के बारे मैं चर्चा नहीं करूँगा कहीं फिर मुझे गालिया सुनने को मिल जा है वो लास्ट वाला जो मैच होता है वो बस ऐसा समलो की हाँ ठीक है मान लिया ऐसा हो भी जाता है जैसे कि हम मैथ में नहीं कहते हैं X की value मान लो बस इसमें भी मान लो यह सब चीजें हो रही है मतलब एक ऐसा इंसान जिसने पहलवानी मतलब उसके experience है उसको काफी time का बस उसमें कौन जीतने वा और अगर नहीं देखे तो जाकर देखो अगर आप हर्याना पंजाब यहां दिली के अंदर रहने वाले लोग हैं शायद उतरपरदेश के अंदर शायद लगी हो वो मुझे नहीं पता हर्याना के अंदर obviously मिल रही है आपको देखने के लिए तो अगर किसी के पास मतलब जि इस वीडियो मिलते हैं नेक्स वीडियो में जैहिन